कि यह रहा भूसी डेम का लुक कि यह रूट है भूसी डेम के लिए भूसी डेम से पहले कुछ यहां पर एट्रेक्टिव कुछ बरतन टाप के कुछ मिल रहे हैं खिलोने टापी मिल रहे कुछ परवनेंट सजावट जो घर के लिए यूज किया जाते हैं यह जो इस्टॉल्स वगरा लगे हैं पूरे कतार में यह पूरी कतार है घर की सजावटी याज़ा के मॉक गिलास प्लेट या फिर कुछ गुलदास्ता वगरा जिसमें रख सकते हो व और आगे देखें तो इस्टाइब को और भी कुछ है भाई यह मकह खाने के लिए इसनों रखके साथ यह बंद है क्या है क्या क्या बात कर रहे है वही रास्ता तरह था जो इदर दिखा रहा है तो यह बंद पड़ा है यार गेटी नहीं गुला तो जाएं कैसे तो हमने खूफिया रास्ता निकाला देखा है तो इस खूब की रास्ते की दर आप जाएंगे देखते कहां तक यह रास्ता जा रहा है अरे फिसल ना जाओं धिरे धिरे भीया आगे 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 नहां कुछ थोड़ा बैठने लग जागा है तो गाज यह रहा है भूसीडेम का वाटर और ठीक आप सीधे देखते हो तो पूरा यह भूसीडेम का व्यूव यहां से क्रियेटिव लगता आप देख सकते हों क्या गजब का लुक लग रहा है यहां से आप चारो तरफ देख सकते हो कितना खुबसूरत लग रहा है यहां से और अच्छा लगा आके यह चीज इसलिए फेमस है क्योंकि आप देख सकते हो लो नावला का पहाड जो है किनारे किनारे पे है रिजॉट वगरा भी है सामने सामने देख सकते हो तो इसलिए यह चीज यह जो है भुसी डेम इसलिए फेमस है तो सामने पड़ता है और थोड़ा क्रियेटीव बनाता है लोग को अच्छा लगता है इस पैंट करने के लिए थोड़ा अच्छा भी लगता है हुआ है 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 अब अब देख आपको अपना यूड़ चैनल सजेश लाइफ तो फिला हाल आप देखो कहां मैं मौंट करा हूं अपना फोन को और कहां मैं बैठा हुआ हूँ वाइड एंगल वैसे मैंने लाया नहीं है तो इस वज़े से कहा की पूरा कभर नहीं हो पार तो मैंने मोबाइल को पूरा नीचे कर दिया ताकि मेरा फूरा फोटो पूरा कभर हो सके पीछे का विव और मेरा चाहरा और और तो गाइस यहां की बात करूं अब भूसी डेम की बात करूं तो यार ठीक ठाक है अगर रेटिंग अगर देनी रही मुझे तो पाई में से मै त्री इसलिए दूँगा क्योंकि बगल में जो पहाड़ है इस वज़े से और सीजन के अगर बात करूं तो यह रेणी सीजन में इधर आओ ना तो मज़ा आ जाए और यह इसका वाटर का जो लेवल है ना इसका वो भी बढ़ आता है और खुबसूरत मजा रहा है यहां से देखनों को मिल सकता है फिलाल तो रेणी सीजन में आया नहीं हूं है तो उस हिसाब से रेटी में थी दिया फिर भी काफी दिया है काफी अच्छा लोग यहां क्रिएट हो रहा है बहुत सारे लोग सेल्फी पॉइंट बना कर रखें आप कह सकते हो कि बहुत सारे फैमिली भी आ सकते हैं और अपना कर सकते हैं कि वीकेंड बिताने के लिए ठीक ठाक है एक दो घंटा आराम से इजली यहां पर बिताने लागे जगा है कि यहां भाई लोग आ रहे हैं फैमिली के साथ बुल मिल सकते हैं अच्छा सा मॉमेंट क्रियेट हो सकता उनके साथ और आना त तो गाइस कुछ देर बाद यहां से हम लोग किसी और अधर स्पोर्ट में जाएं क्योंकि यहां हमने 1.5 घंटा इस्पेंड कर दिया हमारे पास टाइम भी नहीं अब बीच में इंकरप मत करना भाई मुझे बात करना जा भूल जाता हूं तो कुछ अच्छा लगा और भी कुछ अच्छा है यहां से सेल्फी पाइट आप के सकते हूँ उस वीडियोग्राफी सिनेमेटिक कुछ आप यहां से ले सकते है इंगते और खुपिया रास्ते दिखाए भाई इस खुपिया रास्ते की और हम लोग चलेंगे इस आम जो है डेम का रास्ता सी ठीक वपर क्य पुरा इधर जपनी टाप को कुछ बना हुआ तो डेम के ठीक पिछे ही है यह रहाट डेम का पॉर्शन जो आप देख रहे हूं कि देम का पिछे का पॉर्शन है और यह आगे के देख सकते हैं पॉरा उसी का है मतलब वसी डेम का इंटर करने का मैं यहीं होगा इंज्वाइब ज्यादा करने के लिए यही डेम हो सकता यह जो पहले आप देख रहे हो यह सीड़ियां जो बनी हुए यहां पर लोग बैटके आनन दे सकते हैं इस दिर पहले मैं ठीक उस पार था जूम करके आपको दिखा देता हूं उस पार था जहां दो चार लोग आपको दिख रहे हैं उसके बाद मैं आग यहां ठीक लेप्ट साइड तो लेप्ट साइड के नजारा इधर से इसका सीम कुछ इस तरह क्रियेट हो रहा है इस तरह क्रियेट हो रहा है बहुत सारे लोग इधर से दिख रहे हैं मैंको खैर उतना भी नहीं है लेकिन इधर से राइट साइड के सारी लेप्ट साइड से न पर हो जाता है तो आप पीछ पीचे की स्जिढ़ियां देखें आपने तो वहां क्या होता है जर्ना टायब हो पछे बंढ जाता है तो उसyorsun मभी आया हूँ खेंडी के सीजन में भी तो बर्सात नहीं है जब बर्सात कि अगो भी कों तब कुछा अठी यह शक्कर कर सब्स्कर कर गार तो यह दो को यह उट कंगा टेए नियुत उतल जा दाने हैं व्युक्त शुट कम रखते दाले लेवाटर श्रीटरश के श्रीयर देल हैं कर दो कर दो कर दो कि एक उपर में यहां रिजॉड बना है कितना मस्त लग रहा होगा पहाड में रिजॉड बना है क्या खुबसूरत न जा रहा होगा वहां से अगर यार एक बार मौका मिल जतना जाने का वहां पर जानू का अलाव नहीं कर रहे हैं यार यह लोग नोसेना वाले लोग अगर वो अगर जाने के लिए अलाव कर देते हैं यार तुम मत पुछो बस्टेंड की और जा रहे हैं और बस पकड़ते हैं देखते कौन से बस मिलती है गौवर्मेंट मिले तो गौवर्मेंट से ही निकल दूँगा ऐसे मैं किराय की बात खरूँ तो अगर आप तलेगाओं से आते हो तो 40 रुपे किराया है गौवर्मेंट बस में औ और आप मांगे चलो एक्सप्रेस ना कर जाते होगे तो 30 से 40 रुपे मांगे चलो 30 किलोमेटर का डिस्टेंस है यहां से तलेगाओं से लोनावला लोनावला से तलेगाओं 30 किलोमेटर का रेंज पड़ता है यहां पर सिर्फ गौवर्मेंट की बसे शुरुपती है तो देखते हैं आज हमारे लिए तालेगाओं के लिए कौन से बस अभी कितने बज़े मिलती है और बस हमारा लोनावला का ट्रिप यहीं पर खताम होता है तो देखते हैं इसके बाद कब मूड होता है लोनावला आन इसके बाद हम लोग लिखने हैं सीधा दुरूं की चेहर देख्या आप समझने आ रहा होगा गयार इतना जच चुके हैं हम लोग आला पार कर लिया है और यह सब्सक्राइब को यह सो रहा है इधर दो और महाफुरूस हैं जो कि देखो जगे हुए हैं और जाने का अरास्ते क कि अजाने लिएर गुरा है और महाफुरूस है का। झाल झाल